Hello all, this is Sanvi Sharma. I welcome you all to my YouTube channel Soulful Journey. आज मैं आपके लिए एक जनरलाइज रीडिंग लेकर आई हूं जो कि December 2022 के लिए है। आज की रीडिंग पाइसेस यानी कि Meen rashi वाले लोगों के लिए है। ये एक जनरलाइज रीडिंग है। हो सकता है ये रीडिंग आपके साथ कंप्लीटली रेजोनेट हो, हो सकता है ये रीडिंग आपके साथ पार्शियली रेजोनेट हो, हो सकता है ये रीडिंग आपके साथ बिल्कुल भी रेजोनेट ना हो। सो, अगर आप मेरी रीडिंग से इन्फ्लुएंस्ड हैं और किसी पर्सनलाइज्ड प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज्ड रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मेरा एक और चैनल भी है soul divine journey tarot, link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस चैनल पर मैं कुछ ऐसी वीडियोस पोस्ट करती हूँ जो आपको आपकी लाइफ को चैनलाइज करने में मदद करती हैं और मैं अपनी डेली एंजलिक गाइडेंस रोज रात आठ बजे उस चैनल पर पोस्ट करती हूँ। सो आप प्लीज उस चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और वहां पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहां के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहें। इस रीडिंग को आप सन राइजिंग, मून राइजिंग या वीनस राइजिंग के अकॉर्डिंग देख सकते हैं। अगर आप इस रीडिंग को अपने असेंडेंट यानी कि लग्न के थ्रू देख रहे हैं तो जो भी मून साइन आपका zodiac है उस रीडिंग को देखना मत भूलिएगा फॉर फाइनल डिटेल्स। आपकी रीडिंग लेट हो गई है पाइसेस पीपल, बट दो बार मैं आपकी रीडिंग बनाने बैठी हूँ, कुछ ना कुछ हो जाता था, रीडिंग नहीं बन पा रही थी। तो let's see क्यों ये डिले हुआ है और December ka mahina आपके लिए क्या लेकर आया है। जनरल एनर्जीज इस मंथ में आपके लिए किस तरह की रहने वाली है। जनरल एनर्जीज इस मंथ में आपके लिए किस तरह की होगी। Pisces people, let's see general energies इस मंथ में आपके लिए किस तरह की रहने वाली है। जनरल एनर्जीज किस तरह की होगी इस मंथ में आपके लिए, लेट्स सी। ओके, सो यहां पर थ्री ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, the empress का कार्ड है, यहाँ पर किंग ऑफ फायर का कार्ड है, एट ऑफ अर्थ का कार्ड है, नाइट ऑफ कप्स का कार्ड है, टेन ऑफ कप्स का कार्ड है, फाइव ऑफ कप्स का कार्ड है। ओके, तो अपने एलिमेंट में इस मंथ में आप ज्यादा रहने वाले हैं। The next is ace of pentacles का कार्ड है and bottom of the deck पर the lovers का कार्ड है। तो इस महीने में जो आपका एलिमेंट है वाटर, है ना, उस वाटर की टेंडेंसी में आप ज्यादा रहेंगे।
इस मंथ में लाइफ के किसी एक स्फीयर में आप बहुत ज्यादा खुश रहने वाले हैं। बहुत इमोशनल कंटेंटमेंट फील होगी आपको। आपके फैमिली में जो आपके रिलेशनशिप हैं वो स्ट्रांग होते हुए नजर आ रहे हैं। आप अगर मैरिड हैं, बच्चे हैं आपके, तो अपने बच्चों का ज्यादा ख्याल रखते हुए इस मंथ में नजर आ रहे हैं। आपका रिलेशनशिप आपकी फैमिली के साथ स्ट्रांग होगा, आपके लव्ड वंस के साथ स्ट्रांग होगा। फैमिली में एक कोजीनेस आपको महसूस होगी। अपनी फैमिली को लेकर आप काफी पोसेसिव एंड प्रोटेक्टिव रहेंगे। एंड आप रेनबो की सभी रंग की एनर्जीज को इस महीने में एंजॉय करते हुए नजर आ रहे हैं। एंजाइटी रिलीज होगी, तो आपकी इमोशनल सेटिस्फेक्शन की एनर्जी यहाँ पर एक स्फीयर में नजर आ रही है। और अगर आपकी फैमिली लाइफ कही जाए तो उसमें ये चीज ज्यादा नजर आ रही है। फैमिली लाइफ में जरूरी नहीं है कि यहाँ पर मैं पार्टनर की बात कर रही हूँ, फैमिली में और भी रिश्ते होते हैं। तो यहाँ पर एक फाइव ऑफ कप्स का कार्ड है। इस महीने में आपको इस बात का एहसास होगा कि जिस तरह से आपने चीजों को सोचा कि चीजें उस तरह से हो जाएंगी, वैसे ना होकर वो किसी और तरीके से होंगे और आपको ये समझ आ जाएगा कि चीजें अगर आपके सोच के अलग चलती हैं तो उसके अंदर भी कोई ना कोई ब्लेसिंग ईश्वर की छुपी हुई होती है, क्योंकि आपको एक फीलिंग ऑफ लॉस हो रही है नवंबर लास्ट से, और वो फीलिंग आप इस मंथ में रिलीज करते हुए नजर आ रहे हैं। आपने बहुत नेगेटिव चीजों के ऊपर फोकस किया है। स्टार्टिंग के भी I think ten days आपके ऐसे ही जाएंगे जहां पर आप नेगेटिव चीजों के बारे में सोचेंगे, नेगेटिव एटमॉस्फेयर को लेकर आप परेशान रहेंगे, अपनी नेगेटिव थॉट से कहीं ना कहीं घिरे रहेंगे और उसके बाद वो धीरे धीरे चीजें रिलीज हो जाएंगी, क्योंकि आपको समझ आ जाएगा कि आपकी सोच से बेहतर डिवाइन की सोच है आपके लिए। सो पाइसेस पीपल, घबराने की जरूरत नहीं है। जो चीजें जैसे हो रही हैं होने दीजिए, अपने तरीकों को इस्तेमाल करने की कोशिश मत कीजिएगा। यहाँ पर नाइट ऑफ कप्स का कार्ड है। इस मंथ में काफी ज्यादा आप फिकल माइंडेड नजर आ रहे हैं। सामने से कोई प्रपोजल आपको मिल सकता है जो कि आपको इमोशनल कंटेंटमेंट दे। आपके किसी रिलेशनशिप में कुछ चेंजेस हो सकते हैं, आपकी जो इंटरेस्ट है वो चीजों में बदल सकते हैं। मतलब आप अगर आर्ट और पोइट्री को पहले प्रेफर नहीं करते हैं, इस मंथ में आपका जो आर्टिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू है वो बाहर निकलेगा। आपके लाइफ के अंदर कुछ ऐसे चेंजेस होंगे जिससे कि आपका दिल एकदम से खुश हो जाएगा। ये जो फीलिंग ऑफ लॉस है ये निकल जाएगी आपके अंदर से। ओके, यहाँ पर एस ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। इस मंथ में अबंडेंस आपको आपके जीवन में मिलने वाली है।
और वो तब मिलेगी जब आप किसी से एक बेहतर एडवाइस लेंगे। आपको कोई काउंसिल करने वाला है, उस पर्सन की बात को सुनिएगा, वाइस काउंसलिंग एक्सेप्ट कीजिएगा और देखिएगा कि आपकी लाइफ के अंदर लक आपको फेवर करना शुरू कर देगा। आपके लिए कोई एक्साइटिंग सी करियर अपॉर्चुनिटी इस मंथ में रहने वाली है। आप किसी के साथ कॉन्ट्रैक्ट की एनर्जीज में एंटर करते हुए नजर आ रहे हैं। आप इस मंथ में घर ले सकते हैं, कोई व्हीकल लेना चाहते हैं वो ले सकते हैं, because energy इस चीज के लिए बहुत स्ट्रांग है। ओके, सो कुछ नई चीज आप स्टार्ट करने वाले हैं। इस मंथ में आप मुझे बहुत ज्यादा मेहनत करते हुए नजर आ रहे हैं। किसी चीज के बारे में अगर आपको नॉलेज नहीं है तो वहां पर आप अपना हंड्रेड परसेंट देंगे। आप उस चीज के बारे में ज्यादा जानने की कोशिश करेंगे, आप हर डिटेल के ऊपर फोकस करने की कोशिश करेंगे और आप हर चीज को परफेक्शन से करने की अपनी तरफ से पूरी कोशिश करने वाले हैं। इस तरीके की एनर्जी है यहाँ पर। एंड यहाँ पर किंग ऑफ फायर का कार्ड है। इस महीने में आप अपनी डायरेक्शन चेंज करते हुए नजर आ रहे हैं। आप अपनी लाइफ में एक लीडरशिप रोल में आने वाले हैं। आप क्या कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं, इस चीज पर लोगों की नजर बनी रहेगी। आप लोगों के सामने अपनी बात को बहुत खुलकर कहने वाले हैं। लेकिन जब भी आप किसी चीज को लेकर कोई फैसला लेते हैं या फिर आप किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं तो बड़ा पॉइंट ऑफ व्यू रखिएगा। इससे चीजों को समझने में भी आसानी होगी और डिसीजन गलत लेने की संभावनाएं बहुत कम है। ठीक है, आप जो सोच रहे हैं वो दूसरों से कम्युनिकेट जरूर कीजिएगा। आपको इस चीज से घबराने की जरूरत नहीं है कि लोग आपके बारे में क्या बात कर रहे हैं। लोग जो बात कर रहे हैं करने दीजिए, क्योंकि अगर आप कुछ करते हैं तब भी लोग बात करते हैं, अगर आप कुछ नहीं करते हैं तब भी लोग बात करते हैं। तो इसलिए इस चीज को लेकर अपनी लाइफ में पीछे हटने की जरूरत नहीं है। Let people talk. उनके पास इतना ही पावर है कि वो आपकी पीठ पीछे ही बात कर सकते हैं, आपके फ्रंट में कुछ नहीं कहेंगे आपसे। तो इसलिए किसी को लेकर भी घबराने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर the empress का कार्ड है। ये महीना एक्शन का महीना है। आपको चीजों के लिए वेट नहीं करनी है, एक्शन लेने हैं। अपने ड्रीम्स को आप खुद साकार कर पाएंगे। आपके बहुत सारे क्रिएटिव प्रोजेक्ट्स इस महीने में साकार होते हुए नजर आ रहे हैं। आपकी लाइफ में अबंडेंस होगी, प्रॉस्पेरिटी होगी। एक्चुअली क्या है, आपकी एनर्जीज काफी ब्राइट हैं। कुछ जो चीजें हैं वो चेंज होगी इमोशनल लेवल पर, इसलिए शायद आपकी एनर्जी में डिले आ रहा था कि कुछ भी इतना ज्यादा प्रॉब्लमेटिक नहीं है, तो इसलिए आपकी रीडिंग बाद में की जाए तो ज्यादा अच्छा है, शायद इस वजह से, क्योंकि नवंबर लास्ट से आपकी लाइफ के अंदर कुछ चेंजेस होने शुरू हो गए थे।
एक चीज और मैं यहाँ पर कहना चाहूंगी, अगर एक, आप एक पाइसेस वुमेन हैं और बहुत टाइम से कंसीव करने के बारे में सोच रही हैं तो इस मंथ आप ट्राई कर सकते हैं, आपको ये गुड न्यूज जरूर मिलेगी। ठीक है, यहाँ पर थ्री ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। आप इस महीने में जब भी अपनी लाइफ को अपने तरीके से बनाने की कोशिश करेंगे, अपने डिसीजंस अपने तरीके से लेने की कोशिश करेंगे, तो घर का ही कोई तीसरा पर्सन उस चीज में बहुत ज्यादा इंटरफेरेंस करेगा, जिसकी वजह से आपको कंफ्यूजन हो सकती है। कंफ्यूजन की एनर्जीज में आप एंटर कर सकते हैं। आपको अपने क्वालिटी ऑफ वर्क के ऊपर कॉम्प्रोमाइज नहीं करना है। आपको कोई कोई सजेशन दे रहा है तो उस सजेशन को सुनिए, लेकिन उसके अपने ऊपर इतना मत हावी होने दीजिए कि चीजें आपके हाथ से निकल जाएं। इस बात का ध्यान रखने की जरूरत है। आप इस मंथ में अगर एक टीम वर्क में काम करेंगे अपने ऑफिस में तो बहुत ही अच्छा होगा। आपकी रेपुटेशन इंक्रीज होती हुई नजर आ रही है। सो ये एनर्जी है। And bottom of the deck पर यहाँ पर the lovers का कार्ड है। इस मंथ में आप एक तो किसी के साथ ऐसी फ्रेंडशिप में एंटर करेंगे जो बहुत ही डीप होगी, ठीक है। और अगर आपका कोई रिलेशनशिप खराब है उसकी एनर्जी के अंदर भी बहुत सारे चेंजेस आने वाले हैं। आपकी हेल्थ इस मंथ में ठीक होती हुई नजर आ रही है। अगर हेल्थ खराब हो सकती है तो उसका रीजन सिर्फ आपकी इमोशनल तरीके से सोचने की टेंडेंसी हो सकती है जिसकी वजह से हेल्थ खराब हो जाए, अदरवाइज तो ऐसा कुछ नहीं लग रहा है। आप अगर कोई प्रोलॉन्ग्ड इलनेस में फंसे हुए हैं तो आप उसे रिकवर करते हुए नजर आ रहे हैं। इस मंथ में आप चॉइसेस दिल से बनाने वाले हैं, तो अगर हार्ट चक्रा ही ब्लॉक रखेंगे तो चॉइसेस किस तरह से बना पाएंगे, इस बात का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ठीक है। अपने हार्ट चक्रा को ओपन रखना है, किसी भी चीज के लिए क्लोज नहीं करना है, डिवाइन को किसी भी चीज के लिए क्रिटिसाइज नहीं करना है। ये है आपकी इस मंथ की जनरल एनर्जीज। I hope आपको ये एनर्जीज क्लियर हो गई होंगी। सो आइए अब हम देखते हैं कि ये मंथ आपकी लव लाइफ के लिए क्या लेकर आ रहा है। What are the energies? ये मंथ आपकी लव लाइफ के लिए किस तरह का रहने वाला है? ये मंथ आपकी लव लाइफ के लिए किस तरह का रहने वाला है? What are the energies? ये मंथ आपकी लव लाइफ के लिए किस तरह का होगा? ओके, तो पहला कार्ड यहाँ पर थ्री ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। Then we have the moon का कार्ड है यहाँ पर। The next is balance का कार्ड है। The next card is knight of fire का कार्ड है। The next card for you is ace of cups का कार्ड है। The next card is the magician का कार्ड है। The next card is eight of fire का कार्ड है। And bottom of the deck पर नाइन ऑफ फायर का कार्ड है। तो सबसे पहले पाइसेस पीपल, हम उन लोगों के बारे में बात कर लेते हैं जो लोग अपने पार्टनर के साथ नो कॉन्टैक्ट जोन में हैं। इस महीने में कुछ मैजिकल चीजें आपके साथ होने जा रही हैं। आप अपने पार्टनर से कम्युनिकेशन एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हैं और आप देखेंगे कि एकदम से फुल मून के बाद चेंजेस आएंगे और आपके पर्सन जो है वो आपके साथ कम्युनिकेशन में एंटर करेंगे। आपके पर्सन आपके साथ जब कम्युनिकेशन में एंटर कर जाएंगे तो ये चीज़ आपको स्ट्रेस भी देने वाली है, क्योंकि अचानक से चीज़ें होंगी, आप चीज़ों को समझ नहीं पाएंगे कि चीज़ें किस तरह से हो रही हैं, इसमें सच क्या है, झूठ क्या है। इस चीज़ को समझ पाना आपके लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट होने वाला है। लेकिन आपके पर्सन अपने इमोशंस को बहुत ब्लंटली आपके सामने रखेंगे, बिना किसी छल कपट के। वो अपने इमोशंस को आपके सामने रखने वाले हैं कि वो आपके लिए ये सब कुछ फील करते हैं और वो आपको सामने से प्रपोजल देंगे, अपने फीलिंग्स को बताएंगे तो आपको महसूस होगा कि उन्हें भी आपसे बहुत ज़्यादा प्यार है। और उसके बाद जो लाइफ में आपने थोड़ा बहुत बैलेंस अटेन किया है वो बैलेंस डगमगाना शुरू हो जाएगा। उसका रीज़न ये है, शायद आपकी तरफ से आपकी फैमिली का कोई प्रेशर है या आपके पर्सन की तरफ से उनकी फैमिली का कोई प्रेशर है, तो वो चीज़ आपको बहुत ज़्यादा परेशान करेगी। आपके पार्टनर जब आपके सामने इमोशंस रखेंगे तो एक इमोशनल थिंकिंग वाली एनर्जीज के अंदर आपको नहीं जाना है। अपनी इंट्यूशन की आवाज़ को सुनिएगा और जितना जल्दी हो सके अपने पार्टनर के इस प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लीजिएगा। उन्होंने आपको धोखा दिया है, आपको टाइम लेना है, ये मैं आपकी सारी बातें समझती हूँ, लेकिन आपके पास वक्त उतना ज़्यादा नहीं है चीज़ों को हैंडल करने का। अदरवाइज ये जो third party energy means family की तरफ से जो प्रेशर है वो इतना ज़्यादा बढ़ जाएगा कि आपका ये रिलेशनशिप बुरी तरह से ख़राब हो सकता है। तो इसलिए आपको जब आपके पार्टनर कुछ बता रहे हैं आपको, उसी टाइम पर आपको एक्सेप्टेंस की एनर्जीज के अंदर जाना है और इमीडिएट एक्शन लेना है, चीयरफुल तरीके के साथ और कॉन्फिडेंस के साथ अपने पार्टनर के साथ आगे की ओर बढ़ना है। अपने इस रिलेशनशिप को मैरिज तक लेकर जाने के लिए एफर्ट्स आपको भी लगाने होंगे, आपके पर्सन को भी लगाने होंगे, क्योंकि यहाँ पर फैमिली की इन्वॉल्वमेंट ज़्यादा रहने वाली है। सो प्रोटेक्ट करने की ज़रूरत है इस रिलेशनशिप को, स्टैंड लेंगे एक दूसरे के लिए तभी प्रोटेक्ट कर पाएंगे, ठीक है। और इसमें एंजल्स आपकी मदद करेंगे। आप स्टैंड लेंगे तो धीरे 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 आपकी फैमिली, आपके पर्सन की फैमिली वो मान जाएंगे। तो इसलिए इतना ज़्यादा इसमें पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है। आपको बस अपने पार्टनर पर ट्रस्ट होना चाहिए। जब वो आप तक आते हैं, अपने इमोशंस को एक्सप्रेस करते हैं, तो उन इमोशंस पर यकीन कीजिए कि, कि हाँ वो इमोशंस आपके लिए ही हैं। ओके, सो ये एनर्जी है। अब हम बात करते हैं जो लोग अपने पार्टनर के साथ कॉन्टैक्ट जोन में है, कम्युनिकेशन होता है, थोड़ा बहुत ही हो लेकिन कम्युनिकेशन होता ज़रूर है।
सो, इस मंथ में आपके पार्टनर के साथ आपका कम्युनिकेशन कंप्लीटली बंद होता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है। आपके पार्टनर अचानक से आपसे बात करना बंद कर देंगे। आपके रिलेशनशिप में फुल मून और नो मून की एनर्जीज बहुत ज़्यादा इफेक्ट करने वाली हैं। अचानक से एक बैलेंस स्थिति के अंदर इम्बैलेंस आएगा। जितना भी बैलेंस है आपके रिलेशनशिप में, थोड़ी बहुत बात होती है, कम से कम कुछ तो एक्सप्रेस कर पाते हैं, वो इम्बैलेंस की स्टेट में चला जाएगा और आपके पार्टनर इंडिविजुअली अपनी लाइफ को बैलेंस करने की कोशिश करने वाले हैं और ये इम्बैलेंस घर की किसी थर्ड पार्टी की वजह से क्रिएट होने वाला है। और स्टार्टिंग में चीज़ें ठीक होंगी, लेकिन उसके बाद जैसे ही फुल मून नो मून आएगा चीज़ें वर्स्ट होती जाएंगी। आप अपने इमोशंस को अपने पार्टनर के सामने एक्सप्रेस भी करेंगे, लेकिन वो आपके इमोशंस को समझ नहीं पाएंगे। आप ये भी बात नहीं इतनी क्लियरली समझ पाएंगे कि आपके घर की ही कोई थर्ड पार्टी है जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है। और आप पर एक चीज़ महसूस कर पाएंगे कि आसपास है कुछ, कोई चीज़ हो रही है जिसकी वजह से एनर्जीज के अंदर इतना ज़्यादा चेंज आ रहा है। आप जितना क्लोज अपने पार्टनर के जाने की कोशिश करेंगे वो उतना ही दूर आपसे भागते जाएंगे। इस तरीके की एनर्जी भी यहाँ पर नज़र आ रही है। तो पाइसेस पीपल, घबराना नहीं है, ये एनर्जी का शिफ्ट है जो कोई और पर्सन क्रिएट करने वाला है और आपके पर्सन की एनर्जी को इस तरह से घर का कोई थर्ड पर्सन चैनलाइज करने वाला है कि हो सकता है कि आपके पार्टनर का कम्युनिकेशन घर के बाहर भी किसी से स्टार्ट हो जाए। तो इस बात का भी आपको ध्यान रखने की जरूरत है। ओके, सो अब हम बात करते हैं पाइसेस पीपल जो लोग सिंगल हैं। इस मंथ में आपका कोई कम्युनिकेशन होगा, फोन के जरिए ये कम्युनिकेशन होने वाला है, किसी सोशल मीडिया के जरिए ये कम्युनिकेशन होने वाला है और जिस पर्सन से ये बात होगी वो कहीं ना कहीं आपकी फैमिली को भी जानते होंगे। जो भी पर्सन आपके कांटेक्ट में आएंगे ये आपकी फैमिली से कहीं ना कहीं डायरेक्टली और इनडायरेक्टली रिलेट करते होंगे, तो बात ही आपकी इन टर्म्स ऑफ फैमिली होगी और उसके बाद चीज़ें स्टेबल होने लगेंगी। आप इस पर्सन के साथ अच्छा महसूस करना शुरू कर देंगे। मैं ये नहीं कहूँगी कि रिलेशनशिप इसी महीने में फॉर्म हो जाएगा, ऐसा नहीं है। आप अपने पार्टनर से क्या एक्सपेक्ट करते हैं, वो पर्सन अपने पार्टनर से क्या एक्सप्रेस करते हैं, एक्सपेक्ट करते हैं, वो चीज़ें आप दोनों एक दूसरे के सामने एक्सप्रेस ज़रूर करेंगे, ठीक है। एंड यहाँ पर उस पर्सन की जो zodiac साइंस मुझे नजर आ रहे हैं वो है एरीज, लियो, सैजिटेरियस, बस यही है। मतलब इसी zodiac साइन का कोई पर्सन होगा जो आपके कांटेक्ट में आने वाला है। ओके, सो I hope आपको आपकी लव लाइफ की एनर्जीज क्लियर हो गई होंगी पाइसेस पीपल। अब हम देखते हैं ये महीना आपके बिजनेस, आपके करियर, आपके फाइनेंसेस के लिए क्या लेकर आ रहा है। आपके बिजनेस, आपके करियर, आपके फाइनेंसेस में क्या चेंजेस आप एक्सपीरियंस करने वाले हैं। आपका बिजनेस, आपका करियर, आपके फाइनेंसेस में क्या चेंजेस होंगे।
तो यहाँ पर the hermit का कार्ड है, यहाँ पर नाइट ऑफ कप्स का कार्ड है, फाइव ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, टू ऑफ कप्स का कार्ड है, यहाँ पर टेन ऑफ कप्स का कार्ड है, वाइस काउंसलर का कार्ड है यहाँ पर, एंड the target का कार्ड है। बॉटम ऑफ द डेक पर क्वीन ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है। तो इस मंथ में जो आपका बिजनेस है, आपका करियर है, आपके फाइनेंसेस हैं, आपकी डिसीजन मेकिंग पर डिपेंड करेंगे। इस महीने में आपको कुछ स्ट्रॉन्ग डिसीजंस अपने करियर के रिगार्ड में बनाने होंगे और उस चीज से आप पीछे भी नहीं हटेंगे। लेकिन मेक श्योर कीजिएगा कि जब आप डिसीजंस बनाएं तो उन डिसीजंस के ऊपर आपको खरे भी उतरना है। इस महीने में जब भी आप अपने करियर के रिगार्ड में कोई भी फैसला करेंगे तो अकेले में बैठकर आपको फैसला करना है। कुछ टाइम दीजिए, खुद को दीजिए, उस सिचुएशन को कुछ टाइम दीजिए और उसके बाद आपको फैसले लेने हैं। सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन की एनर्जीज में जाकर अपने करियर की अपॉर्चुनिटीज को आपको देखना है। ऐसा ना हो कि आप जल्दबाजी में कोई फैसला ले लें। आपको कोई सामने से प्रपोजल मिलने वाला है, एक स्टेबल प्रपोजल मिलेगा आपको सामने से आपके करियर के रिगार्ड में, जहां पर आपकी इमोशनल जो नीड्स हैं वो फुलफिल होंगी। आप बहुत ही ज़्यादा इमोशनल कंटेंटमेंट महसूस करेंगे अपनी वर्क प्लेस को लेकर, अपने फाइनेंशियल स्टेट को लेकर। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि अगर फाइनेंसेस हमारी एक प्रैक्टिकल फील्ड है तो उसमें इमोशंस नहीं जुड़े होते हैं। आप में से कई लोग ऐसे होंगे जो मेरी इस बात से सहमत होंगे कि मैम हाँ, जहाँ पर इमोशंस जुड़ते हैं वहीं पर काम करने का मन करता है। तो यही सब आपके साथ इस मंथ में होने वाला है। आपका काम करने में मन लगेगा क्योंकि आपके तरीके से एनर्जी चलने वाली है। अगर आप किसी बिजनेस में हैं तो इस मंथ में आप पार्टनरशिप में एंटर कर सकते हैं, अदरवाइज आप जितनी मेहनत करेंगे उतना आपको आउटकम मिलेगा। इस मंथ में आपको अगर ऐसा लगता है काम करते करते कि कुछ चीज़ें सही नहीं चल रही हैं, कुछ लोगों पर अगर आपको डाउट है, तो उन लोगों के रिगार्ड में आप काउंसलिंग ज़रूर लीजिएगा। आपको मदद मिलेगी लाइफ में चीज़ों के बदलाव के लिए। आप लोगों के असली चेहरे को पहचान पाएंगे। इस तरीके की एनर्जी है यहाँ पर। यहाँ पर चैरियट का कार्ड भी नजर आ रहा है। जितनी मेहनत इस मंथ में आप अपनी लाइफ की अपोजिंग फोर्सेस को बैलेंस करने में लगाएंगे उतना आपको आउटकम भी मिलेगा। आपकी डिटर्मिनेशन एंड will power के सामने आपकी जो प्रॉब्लम्स हैं वो बहुत छोटी हो जाएंगी और लोग आपके काम की सराहना करने वाले हैं। लेकिन जब आप सक्सेस की सीढ़ियां चढ़ते हैं तो कुछ लोग आपके आसपास ऐसे भी होते हैं जिन्हें बहुत प्रॉब्लम होती है आपकी सक्सेस से। तो कई लोग आपके आसपास ऐसे हो सकते हैं, मैं एक नहीं कह रही हूँ, कई लोग ऐसे हो सकते हैं जो आपके सामने एक मुखौटा लगा कर आए, मीन्स वो सामने से आपसे कुछ और बात करे और आपके पीठ पीछे वो आपके खिलाफ कोई स्ट्रैटेजी बना सकते हैं, कुछ आपको बैकस्टैप करने के बारे में चीजें प्लान कर सकते हैं। तो लोगों से सावधान रहने की जरूरत है। लेकिन आपका जो करियर की एनर्जी है, आपके फाइनेंसेस को लेकर एनर्जी है, ये स्टेबल है, ये एनर्जी ऊपर की ओर बढ़ रही है। मींस यहाँ पर डाउनफॉल मुझे नजर नहीं आ रहा है, बल्कि जो आपने डाउनफॉल शायद एक्सपीरियंस किया है उस डाउनफॉल से आप ऊपर की ओर बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। किसी के कहने पर अपने डिसीजंस को बस चेंज मत कीजिएगा। ओके, सो आई होप आपको आपके करियर के रिगार्ड की एनर्जी, फाइनेंसेस के रिगार्ड की एनर्जी क्लियर हो गई होगी। अब हम देखते हैं इस महीने में आपकी हेल्थ किस तरह की रहने वाली है। ये मंथ आपकी हेल्थ के लिए किस तरह का होगा, आइए देखते हैं पाइसेस पीपल। तो पहला कार्ड नाइन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, ईगो का कार्ड है, पेज ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है, सेवन ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है, थ्री ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है and bottom of the deck पर अवेकनिंग का कार्ड है। देखिए आपकी हेल्थ इम्प्रूव हो सकती है जिसकी एनर्जी बहुत स्ट्रांग है, बट जब आप सक्सेसफुल होते हैं ना तब लोग आपके साथ कुछ अलग तरीके से बिहेव करना शुरू करते हैं और उनको लेकर आपके अंदर भी कुछ चेंजेस आने शुरू हो जाते हैं। उसके बाद आप समझना शुरू कर देते हैं कि कोई भी आपकी तरक्की देखकर खुश नहीं है। ऐसे ही कुछ भाव आपके अंदर रहेंगे और इमोशनली आप बहुत ज्यादा परेशान इस चीज को लेकर होंगे। आपको ये लगेगा कि अब आपको लोग अननोन ईगो दिखा रहे हैं, इस चीज को आप ज्यादा सोचने वाले हैं, तो आपको आपकी हेल्थ थोड़ी स्टेगनेंट महसूस हो सकती है। अदरवाइज अगर आप इन चीजों को साइड में रखते हैं, कोई आपको ईगोइस्टिक अपना नेचर शो कर रहा है, साइड कीजिए उसको, कोई बात नहीं, let them show that ego. अगर कोई बात आपकी समझ नहीं पा रहा है, let go कर दीजिए। उसके बाद आप देखिएगा आपको आपकी हेल्थ के अंदर जो स्टेगनेंट एनर्जीज हैं वो खत्म होती हुई नजर आएंगी, आपकी हेल्थ इंप्रूव होगी। लेकिन इस मंथ में अगर मैं कहूं तो हेल्थ आपकी अपने हाथ में है, इसके लिए कोई और जिम्मेवार नहीं है। आपके आसपास चेंजेस होने ये हमारी एवोल्यूशन का हिस्सा होता है, हम इवॉल्व करते हैं, तो इसलिए चेंजेस तो होते रहते हैं। लोगों का बिहेवियर वक्त के साथ बदलता जाता है। आप अगर उसके बेसिस पर अपनी हेल्थ पर इफेक्ट डालते हैं तो यहाँ पर बेवकूफी आपकी अपनी ही है। ओके, सो आई होप आपको ये भी एनर्जीज क्लियर हो गई होंगी। आइए अब हम देखते हैं कि ये मंथ आपके फ्यूचर इन्वेस्टमेंट और हाउसिंग के लिए किस तरह का होगा। इस मंथ में क्या आप फ्यूचर में इन्वेस्ट कर सकते हैं? क्या आप अपना ड्रीम हाउस बना पाएंगे? ये मंथ आपके फ्यूचर इन्वेस्टमेंट और हाउसिंग के लिए किस तरह का रहने वाला है?
ये मंथ आपके फ्यूचर इन्वेस्टमेंट और हाउसिंग के लिए किस तरह का होगा? क्या आप फ्यूचर में इन्वेस्ट कर सकते हैं? क्या आप अपना ड्रीम हाउस बना पाएंगे इस मंथ में? आइए देखते हैं ये मंथ आपके फ्यूचर इन्वेस्टमेंट और हाउसिंग के लिए किस तरह का रहने वाला है। बॉटम ऑफ द डेक पर द वर्ल्ड का कार्ड है, यहाँ पर यहाँ पर फाइव ऑफ कप्स का कार्ड है, ट्रांसफॉर्मेशन का कार्ड है, यहाँ पर द मून का कार्ड है, एट ऑफ फायर का कार्ड है, द मैजिशियन का कार्ड है, टू ऑफ फायर का कार्ड है, पेज ऑफ फायर का कार्ड है, स्ट्रेंथ का कार्ड है, द ड्रीमर का कार्ड है। सो, इस मंथ में आपको फ्यूचर में इन्वेस्ट करना चाहिए और खुद से इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए, बल्कि किसी के सजेशन पर इन्वेस्ट करना चाहिए। आपको ऐसा महसूस होगा कि अगर आप इस पॉइंट पर फ्यूचर में इन्वेस्ट करने के बारे में सोचते हैं तो शायद आपका पैसा डूब जाएगा, आपको इतनी सिक्योरिटी महसूस नहीं होगी। लीव that time. अगर इस फीलिंग ऑफ लॉस से नहीं उभरेंगे तो ये वक्त जो आपको मिल रहा है कि आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, उसका रिटर्न आपको बहुत अच्छा आ सकता है, उस चीज में कहीं ना कहीं आप फंस जाएंगे। ठीक है, तो आपको बेसिकली इस मंथ में इन्वेस्ट करना है, लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करनी है, पूरे मन से कीजिएगा। इस चीज में अपने इमोशंस को साइड पर रख दीजिएगा। आपके लिए आपका वक्त ही चेंज हो जाएगा इस इन्वेस्टमेंट के साथ, और अच्छे के लिए चेंज होगा। कई बार हम कहते हैं ना बहुत बड़ा चेंज होगा, तो वो नकारात्मक भी हो सकता है। नहीं, यहाँ पर सकारात्मक ही होगा, पॉजिटिव चेंज होगा। इस मंथ में आप फ्यूचर में इन्वेस्ट कर सकते हैं। लैंड लेना चाहते हैं डेफिनेटली ले सकते हैं, कोई फ्लैट लेना चाहते हैं, कोई घर लेना चाहते हैं, आप डेफिनेटली ले सकते हैं, उसमें कोई भी इशू नहीं है। जॉब के रिगार्ड में अगर आपको कोई कंफ्यूजन है और आप सोच रहे हैं कि आपको शॉप ले लेनी चाहिए तो आप शॉप ले लीजिए। इस मंथ में शॉप पर इन्वेस्ट करना बेकार नहीं जाएगा। कोई गैराज लेना चाहते हैं, कोई वैसे ऑफिस खोलना चाहते हैं, उसके लिए कोई लैंड लेना चाहते हैं, तो आप इस मंथ में ले सकते हैं, कोई इशू नहीं है। सो I hope आपको ये भी एनर्जीज क्लियर हो गई होंगी पाइसेस पीपल। अब हम देखते हैं जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं, कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं, आपके लिए एनर्जी किस तरह की होगी। जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं, कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं पाइसेस पीपल, इस मंथ में आपके लिए किस तरह की एनर्जी रहने वाली है, आइए देखते हैं। जो लोग कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं, जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं, आपके लिए एनर्जी किस तरह की होगी, लेट्स सी। जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं, कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं, आपके लिए एनर्जी किस तरह की रहने वाली है। तो बॉटम ऑफ द डेक पर फाइव ऑफ फायर का कार्ड है यहाँ पर, The next card is the magician का कार्ड है, फोर ऑफ फायर का कार्ड है, पेज ऑफ फायर का कार्ड है, क्वीन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, यहाँ पर थ्री ऑफ कप्स का कार्ड है एंड पेज ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है। जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं, कॉम्पिटिटर्स की तैयारी कर रहे हैं, ये एक मैजिकल टाइम है आपके लिए। इस टाइम को वेस्ट मत कीजिएगा। इतना ही बात का ध्यान जरूर आपको रखना है। इस मंथ में जिस चीज के लिए भी तैयारी कर रहे हैं पूरी डेडिकेशन से तैयारी कीजिएगा, उसमें हंड्रेड परसेंट आप सक्सेसफुल होंगे। इस मंथ में अपने पढ़ाई के तरीकों में बदलाव लाने की आपको जरूरत है। और जो लोग प्रमोशनल एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, इस मंथ में आपकी प्रमोशन होने के चांसेस बहुत हाई हैं। सो, आपको पूरी डेडिकेशन के साथ आगे की ओर बढ़ना है। सेलिब्रेशन की एनर्जी नजर आ रही है, इसका मतलब success is on cards. I think इस मंथ में जिस तरह से आप अपनी पढ़ाई के लिए अप्रोच रखने वाले हैं उस चीज को लोग समझ नहीं पाएंगे, तो आपको लोगों को कुछ समझाने की जरूरत भी नहीं है। अगर आपको कोई एडवाइस दे रहा है तो उस पर्सन की एडवाइस सुन लीजिए, सामने से लड़ाई करने की कोई जरूरत नहीं है। अगर आप लड़ाई झगड़े की एनर्जी में एंटर करेंगे तो आपका खुद का ही फोकस खराब होगा, ठीक है। अगर आपको कोई समझाने की कोशिश कर रहा है उस पर्सन की बात को सुनिए, बहुत अच्छे से सुनिए और उसके बाद आप कीजिए वो जो आपका मन कहता है। ओके, सो ये एनर्जी है यहाँ पर, आप सक्सेसफुल इस मंथ में होते हुए नजर आ रहे हैं। सो मम्मी पापा तो इस मंथ में आपके खुश हो जाएंगे क्योंकि हर एग्जाम के लिए बहुत पॉजिटिविटी निकल कर आई है। सो आइए अब देखते हैं मोड ऑफ एक्शन। आपको क्या मोड ऑफ एक्शन फॉलो करना है पाइसेस पीपल की December की एनर्जी और अच्छी हो जाए। What should be your mode of action? आपको क्या मोड ऑफ एक्शन फॉलो करना चाहिए Pisces people? What should be your mode of action? आपको क्या मोड ऑफ एक्शन फॉलो करना चाहिए जिससे कि आपकी एनर्जीज और पॉजिटिव हो जाएं? What should be your mode of action? आइए देखते हैं। तो पहला कार्ड है यहाँ पर फोकस्ड इंटेंशन का कार्ड है। The next card is divine order का कार्ड है। The next card over here is inner strength का कार्ड है। The next card over here is teacher awakens का कार्ड है। The next card over here is expect miracles का कार्ड है। And bottom of the deck पर चैरिटी का कार्ड है, that is prayer and contemplation का कार्ड है। सो पाइसेस पीपल, इस महीने में जो भी आप अपनी लाइफ में चाहते हैं उसके बारे में सोचिए और अपनी सोच को बहुत ऊंचा रखिए।
आपके लिए हर एक चीज पॉसिबल होगी। तो जरूरत किस चीज की है? फोकस की, क्लैरिटी की, ठीक है। और इस मंथ में वेडनेसडे की एंजलिक गाइडेंस में मैं जो भी उपाय बताऊंगी वो आपको उपाय फॉलो करने हैं। एंजलिक गाइडेंस मेरे दूसरे channel soul divine journey tarot पर आती है। उस चैनल का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस चैनल पर मैं कुछ ऐसी वीडियोस पोस्ट करती हूँ जो आपको आपकी लाइफ को चैनलाइज करने में मदद करती हैं और मैं अपनी डेली एंजलिक गाइडेंस रोज रात आठ बजे उस चैनल पर पोस्ट करती हूँ। सो आप प्लीज़ उस चैनल को भी लाइक ज़रूर कर लीजिए, सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वहाँ पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहाँ के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहें। सो वेडनेसडे की एंजलिक गाइडेंस के जो भी उपाय बताऊंगी आप प्लीज़ वहाँ पर ज़रूर फॉलो कीजिएगा। यहाँ पर डिवाइन ऑर्डर का कार्ड है। आपको वो करना है इस मंथ में जो आपको सही लगता है। दूसरों के सामने खुद को सही साबित करने की जरूरत नहीं है। वो कीजिए जो आपके लिए सही है, जो सबके लिए सही है और आपकी सोच के अकॉर्डिंग सही है। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लेसन आपकी लाइफ का अनफोल्ड हो रहा है और इस मंथ में आपको थर्ड आई चक्रा के ऊपर मेडिटेट जरूर करना है। यहाँ पर इनर स्ट्रेंथ का कार्ड है। इस मंथ में आप होलनेस की ओर मूव करना आपके लिए जरूरी है। होलनेस का मतलब ये है कि आप अपने अंदर बहुत सारी कमियां देखते हैं, उन कमियों को नहीं देखना है क्योंकि वो कमियां कई तो एग्जिस्ट ही नहीं करती हैं, वो सिर्फ आपकी सोच से आपने खुद क्रिएट कर ली हैं। रिकॉग्नाइज करनी है अपनी इनर स्ट्रेंथ, रिकॉग्नाइज करना है कि आपके अंदर भी पावर है। अपनी इनर स्पिरिट को समझने की कोशिश करनी है आपको और वेडनेसडे की एंजलिक गाइडेंस के उपाय फॉलो करने हैं। टीचर अवेकन्स का कार्ड है। आपने अपने एक्सपीरियंस से बहुत कुछ सीखा है, ठीक है। आपके पास बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीजें हैं शेयर करने के लिए, लेकिन शेयर उन्हीं से कीजिएगा जो आपको आपके एक्सपीरियंस को जानने की कोशिश कर रहे हैं, जो आपसे पूछ रहे हैं आपके एक्सपीरियंस के बारे में। कोई भी चीज़ आपको रोक नहीं सकती है, इसलिए किसी की वजह से आपको रुकना भी नहीं है। और यहाँ पर चैरिटी का कार्ड है। इस महीने में आपको डिवाइन के साथ अपने कनेक्शन को गहरा करना है। आप जो मांगेंगे वो आपको मिलेगा, लेकिन मांगना किस तरह से है, जिस तरह से बच्चे अपने फादर या मदर से मांगते हैं उस तरह से मांगना है। ऐसे होलसम प्रेयर नहीं करनी है कि जो आप देना चाहते हैं आप दीजिए, नहीं, जो आप चाहते हैं वो आपको मिलेगा। इसलिए अपनी प्रेयर को जो कंप्लीट और क्लियर कीजिएगा। एंड आपको ट्यूसडे और संडे की एंजलिक गाइडेंस में मैं जो भी उपाय बताऊंगी वो आप जरूर फॉलो कीजिएगा। एंड यहाँ पर एक्सपेक्ट मिरेकल्स का कार्ड है। देखिए, आपको इस मंथ में ये समझने की जरूरत है कि जो ईश्वर के साथ आपका प्यार है वही एक सच्चा प्यार होता है। मिरेकल जिंदगी में अपने आप होते हैं, उन्हें हमें क्रिएट करने की जरूरत नहीं पड़ती है। ईश्वर आपके साथ हैं, उस साथ को आप इस मंथ में एक्सपीरियंस कर सकते हैं मेडिटेशन के जरिए, ठीक है। सो, अपने आप में चीजों को कंट्रोल करने की कोशिश मत कीजिएगा, चीजों को let go करने की कोशिश कीजिएगा। ओके, सो आई होप आपको आपका मोड ऑफ एक्शन क्लियर हो गया होगा। वेडनेसडे, ट्यूसडे और संडे की एंजलिक गाइडेंस के उपाय जरूर फॉलो कीजिएगा, उससे आपकी एनर्जी के अंदर आपको बहुत बड़ा चेंज देखने के लिए मिलेगा। सो, आइए अब हम देखते हैं इस डेक से कि ईश्वर आपको क्या ब्लेसिंग्स देना चाहते हैं, क्या मैसेजेस देना चाहते हैं इस मंथ। डिवाइन के क्या मैसेजेस हैं, क्या ब्लेसिंग्स हैं, क्या गाइडेंस है आपके लिए। तो यहाँ पर पैशन एंड प्लेजर का कार्ड है, यहाँ पर ट्रांसफॉर्मेशन का कार्ड है। The next card is gates of triumph का कार्ड है। The next card over here is joy and delight का कार्ड है। The next card is overcoming obstacles का कार्ड है। And bottom of the deck पर वाइस लीडर का कार्ड है। सो डिवाइन आपको ब्लेसिंग्स बहुत ज्यादा देते हुए नजर आ रहे हैं। सबसे पहले वो आपको ये गाइडेंस दे रहे हैं कि अब आपने अपने एक्सपीरियंस से बहुत सारी चीजें सीख ली हैं और अब आप अपने जीवन में किसी भी ऑब्स्टिकल को पार कर सकते हैं। तो इसलिए किसी भी परेशानी से अब आपको घबराने की जरूरत नहीं है। दूसरी चीज, ईश्वर आपसे ये कह रहे हैं कि अब आपकी लाइफ में ट्रांसफॉर्मेशन की एनर्जी चल रही है, इस एनर्जी को एक्सेप्ट करना है, इस एनर्जी को रेजिस्ट करने की कोशिश बिल्कुल भी नहीं करनी है। नए तरीकों से काम करना सीखिए, पुराने अपने कई तरीके हैं आपके, उन तरीकों को छोड़ दीजिए। आपकी लाइफ के अंदर ये ब्लेसिंग ईश्वर आपको दे रहे हैं कि अब बहुत जल्द आपकी लाइफ में एक ऐसा वक्त आने वाला है जब आप झूम उठेंगे, जब आप अपने जिंदगी को पूरा जिंदा दिली से जीना शुरू कर देंगे। और ये ब्लेसिंग है उनकी तरफ से आपके लिए कि जिंदगी में हर प्लेजर अब आपको मिलने वाला है, आपके लिए सक्सेस के दरवाजे खुल रहे हैं। आपने अपनी लाइफ के अंदर जितनी पेन एक्सपीरियंस करनी थी वो आप कर चुके हैं। अब आपकी लाइफ के अंदर सक्सेस ही सक्सेस होगी। आप अपनी लाइफ में इस डार्कनेस से निकलकर रेनबो की एनर्जीज की ओर बढ़ रहे हैं। अब अपने जीवन को जीना शुरू कीजिए। ऐसा नहीं है कि अभी भी आपको किसी चीज को लेकर वेट करनी है। अपने दिल को खोलिए, खुशियों के लिए खोलिए, हैप्पीनेस के लिए खोलिए। वो चीजें आपकी लाइफ के अंदर ड्रास्टिक चेंज लेकर आएंगी। आपको अपने बिहेवियर के अंदर भी अब चेंजेस लाने की जरूरत है। खुशियां ईश्वर आपको प्रदान कर रहे हैं। अब अपनी लाइफ की हर एक सिचुएशन में आपको एक वाइस लीडर की तरह आगे बढ़ना है। दूसरों की तरफ मत देखिएगा कि वो आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन फाइंड करके आपको देंगे, बल्कि आपको दूसरों की हेल्प करनी है। अब आप दूसरों के लिए एक मिसाल बन चुके हैं। अपने विजडम का इस्तेमाल करते हुए अपनी लाइफ के चैलेंजेस को पार करते हुए आगे बढ़िएगा आप।
ठीक है। सो ये मैसेजेस हैं, ये ब्लेसिंग्स हैं डिवाइन की आपके लिए। So I hope Pisces people आज की रीडिंग आपको पसंद आई हो। नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा ये रीडिंग आपको कैसी लगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना मत भूलिएगा, अपने नियर एंड डियर वंस के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। हो सकता है किसी को अपनी लाइफ को लेकर कुछ क्लैरिटी मिल सके, so do share my video also. अगर आप मेरी रीडिंग से इन्फ्लुएंस्ड हैं और किसी पर्सनलाइज प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मेरा एक और चैनल भी है soul divine journey tarot, link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस चैनल पर मैं कुछ ऐसी वीडियोस पोस्ट करती हूँ जो आपको आपकी लाइफ को चैनलाइज करने में मदद करती हैं और मैं अपनी डेली एंजलिक गाइडेंस रोज रात 8 बजे उस चैनल पर पोस्ट करती हूँ। सो आप प्लीज़ उस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वहाँ पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहाँ के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहें। मेरा एक और चैनल भी है सोल मिस्टिक tarot, उस चैनल पर मैं आपके पार्टनर की करंट फीलिंग्स, उनकी तरफ से आपके लिए उनके अनकहे जज्बात, येस और नो पेंडुलम रीडिंग्स, ऐसे सभी रीडिंग्स मैं अपने उस चैनल पर पोस्ट करती हूँ। सो आप प्लीज़ उस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वहाँ पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहाँ के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहें। So thanks for watching, see you soon.